सूरज के निकलने का समय हो गया है, फूलों के खिलने का समय हो गया है। जाग भी जाओ ऐ दोस्त इस मीठी नींद से, सपनों को सच करने का समय हो गया है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 21 अप्रैल और स्टार्ट करते हैं आज का current affairs. दोस्तों आज के current affairs वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि आज इस वीडियो में आपके लिए current affairs के बहुत ही स्पेशल टॉपिक में कवर करने वाला हूँ हर क्वेश्चन में और काफ़ी जो है डिटेल के साथ एक्सप्लेन करूंगा। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। और आज की वीडियो इसलिए भी स्पेशल है दोस्तों आप सबके लिए क्योंकि यदि आज इस वीडियो में एक मैं क्वेश्चन पूछूंगा, इस पूरे वीडियो में कभी भी पूछ लूँगा आपसे क्वेश्चन में, जिससे आपको क्वेश्चन का आंसर देने पर आपको मैं एक बेहतरीन current affairs के और साथ ही साथ रेलवे के एक स्पेशल नोट्स दूंगा आपको। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखें। यदि आपको फ्री में नोट्स चाहिए, रेलवे एग्जाम के लिए स्पेशल नोट्स हैं वो, और पार्टिसिपेट करने के लिए आप current affairs को जो क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर देना है और इस वीडियो को एक शेयर कर देना है। तो जल्दी से वीडियो लाइक और शेयर कर दीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों आज के वीडियो बहुत स्पेशल, इसलिए प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखें और प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर करें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अप्रैल 2019 में रेलवे बोर्ड के सदस्य के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो देखिए दोस्तों अप्रैल 2019 में रेलवे बोर्ड के सदस्य के रूप में पदभार संभाल लिए बीपी पाठक जी। ठीक है, ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों जो बीपी पाठक हैं 1980 बैच के भारतीय रेलवे स्टोर सेवा अधिकारी ने रेलवे बोर्ड के सदस्य के रूप में इनको पदभार जो है संभाल लिया इन्होंने। तो इससे पहले दोस्तों आपको बता दें नियुक्ति होने से पहले 12 जून से रेलवे बोर्ड के महानिदेशक के रूप में कार्यरत थे। ठीक है, इससे पहले वो क्या थे? रेलवे बोर्ड के महानिदेशक के रूप में कार्यरत थे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है रेलवे बोर्ड के बारे में, तो रेलवे बोर्ड से रिलेटेड आपको जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए। रेलवे बोर्ड के वर्तमान में चेयरमैन कौन है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रेलवे बोर्ड के वर्तमान में चेयरमैन है विनोद कुमार यादव जी। कौन है? विनोद कुमार यादव जी। ठीक है, और अगर बात करें वर्तमान में भारत के रेल मंत्री कौन है, तो वर्तमान में रेलवे मिनिस्टर है पीयूष गोयल। कौन है? पीयूष गोयल जी हैं वर्तमान में भारत के रेलवे मिनिस्टर। ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों रेलवे से रिलेटेड आपको कुछ और जो है महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूँ, रेलवे एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। देखिए दोस्तों भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? 1905 में की गई थी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। मेट्रो पुरुष के उपनाम के से कौन प्रसिद्ध है? तो इंजीनियर श्रीधरन। मेट्रो पुरुष के उपनाम से कौन प्रसिद्ध है, फेमस है? इंजीनियर श्रीधरन। ठीक है, और देखिए भारत में सर्वप्रथम रेल का शुभारंभ किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने किया था। जो है कब? लॉर्ड डलहौजी ने किया था। ठीक है, ये याद रखेंगे आप। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, ये क्वेश्चन रेलवे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण हुआ था 1950 में। कब हुआ था? 1950 में रेलवे का राष्ट्रीयकरण हुआ था। और भारतीय रेल कितने क्षेत्रों में बांटी गई है? 17 जोन में। ठीक है, कितने जोन है? 17 जोन। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, और भारत में प्रथम रेल कब चली थी? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। ठीक है, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन भारत में पहली रेल चली थी। ठीक है, तो रेलवे बोर्ड के सदस्य के रूप में किसने पदभार संभाल लिया है? बीपी पाठक जी। वर्तमान में चेयरमैन कौन है रेलवे बोर्ड के? विनोद कुमार यादव जी हैं। कौन है? विनोद कुमार यादव जो है वर्तमान में चेयरमैन है रेलवे बोर्ड के। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इस तरह की जानकारी मिल गई जो हर एग्जाम में पूछे आते हैं, रेलवे एग्जाम में विशेषकर। ठीक है, तो इसी तरह वीडियो को देखते रहें लास्ट तक, हर बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मोटिवेट करने के लिए एक लाइक आज जरूर कर दें। वीडियो का टारगेट लाइक दोस्तों आज का पाँच हज़ार का, तो प्लीज़ वीडियो दोस्तों लाइक जरूर करें। एक लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है, मोटिवेशन मिलता है। अगला क्वेश्चन हमारा पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के निदेशक मंडल में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए दोस्तों पेटीएम पेमेंट्स बैंक के निदेशक मंडल के रूप में इसमें जो है नियुक्त किया गया है, इसको आप याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शायरी चहल को, किसको? शायरी चहल को नियुक्त किया गया है। देखिए दोस्तों ये चहल जो है महिलाओं के लिए एक सामुदायिक मंच सेरोज की संस्थापक और सीईओ भी हैं। अब यहाँ पे बात हो रही पेटीएम की दोस्तों, तो पेटीएम के बारे में आप सबको पता ही होगा, ई कॉमर्स कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नोएडा यूपी में है। इसकी स्थापना कब हुई थी पेटीएम की? 2010 में पेटीएम की स्थापना हुई थी। कब हुई थी? 2010 में पेटीएम की स्थापना हुई थी। देखिए दोस्तों पेटीएम के फाउंडर कौन थे? विजय शेखर शर्मा थे। कौन थे? विजय शेखर शर्मा थे पेटीएम के फाउंडर। ठीक है, और ई कॉमर्स पेटीएम सिस्टम जो है ये काम करती है, डिजिटल वॉलेट का भी काम करती है। तो याद रखेंगे पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के निदेशक मंडल में किसे नियुक्त किया गया है? शायरी चहल को। वर्तमान में इसके चेयरमैन सॉरी इसके दोस्तों वर्तमान में जो है सीईओ कौन है पेटीएम पेमेंट्स बैंक के? तो विनोद विजय शेखर शर्मा जी ही हैं। ठीक है, विजय शेखर शर्मा जी सीईओ भी हैं। ठीक है, और दोस्तों मैं आज आपको कुछ और जो है विश्व की प्रमुख कंपनियों के सीईओ से रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूँ। देखिए दोस्तों आपको बता दें गूगल के जो वर्तमान में सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई है। गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। देखिए ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा आता है रेलवे एग्जाम में, तो आप याद रखें सुंदर पिचाई वर्तमान में गूगल के सीईओ हैं। बात करें दोस्तों वोडाफोन और आइडिया के कौन है वर्तमान में सीईओ? तो वोडाफोन आइडिया के वर्तमान में सीईओ बलेश शर्मा। ठीक है, बलेश शर्मा है। फेसबुक के सीईओ कौन है वर्तमान में? मार्क जुकरबर्ग हैं। ठीक है, मार्क जुकरबर्ग। और फ्लिपकार्ट के कल्याण कृष्णमूर्ति। अमेजॉन के सीईओ कौन है? जेफ बेजोस हैं। ठीक है, स्नैपडील के हैं कुणाल बहल, स्नैपडील के कुणाल बहल हैं। ठीक है, ये आप याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ट्विटर के सीईओ कौन है? जैक डोर्सी। जैक डोर्सी वर्तमान में ट्विटर के सीईओ हैं। व्हाट्सएप के सीईओ कौन है? जॉन कॉम। ठीक है, सीईओ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा आता है इसलिए मैं आपको बता देता हूँ सारे, आप नोट डाउन करते चलिएगा दोस्तों। ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्या नडेला। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्या नडेला जी हैं वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ। ठीक है, तो पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के निदेशक मंडल में किसे नियुक्त किया गया है? शायरी चहल को। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किसे Cleveland International Hall of Fame में शामिल किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में Cleveland International Hall of Fame में शामिल किया गया है श्री श्रीनाथ को। ठीक है, श्री श्रीनाथ को शामिल किया गया है। देखिए भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक और सामाजिक कार्यकर्ता को जो है जीव विज्ञान, वैश्विक मुद्दों और सतत विकास में अनुप्रयोगों में उनके योगदान के लिए प्रसिद्ध Cleveland International Hall of Fame में शामिल किया गया है।
क्वेश्चन फोर्थ है हमारा, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत की रैंक क्या है? देखिए दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा आता है, इसलिए आप याद रखेंगे। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में भारत को स्थान मिला है एक सौ चालीसवां, ठीक है, एक सौ चालीसवां, एक सौ चालीसवीं रैंक है, ठीक है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक पिछले वर्ष कितनी थी? 138 थी, ठीक है, 138 थी, दो अंक नीचे गिरकर एक सौ चालीसवीं हो गई है, ठीक है। देखिए दोस्तों, रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स ने जो अठारह अप्रैल को पत्रकारों के प्रति बढ़ते द्वेष को दर्शाते हुए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स दो हज़ार अठारह उन्नीस जारी किया है। आपको बता दें कि नॉर्वे जो सूचकांक में सबसे ऊपर है, नंबर वन पर कौन है? नॉर्वे है, ठीक है। नंबर वन पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन, तो नॉर्वे है, इसके बाद फिनलैंड और स्वीडन है। अगर भारत की बात की जाए तो क्या रैंक है भारत की? एक सौ चालीसवीं। देखिए दोस्तों, रैंकिंग से रिलेटेड हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा आता है, तो आपको रैंकिंग से रिलेटेड कुछ और मैं महत्वपूर्ण जो है रैंक बता देता हूँ जो दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस में जारी की गई है, ठीक है। देखिए दोस्तों, विश्व खुशहाली रिपोर्ट में दो हज़ार उन्नीस में भारत का स्थान क्या है? एक सौ चालीसवां है, ठीक है। और स्वतंत्रता सूचकांक में भी एक सौ चालीसवां है और विश्व खुशहाली सूचकांक में हैप्पीनेस इंडेक्स में भी एक सौ चालीसवां है। गोल्ड रैंकिंग में भारत का स्थान है इलेवेंथ, ठीक है, गोल्ड रैंकिंग में इलेवेंथ स्थान है। वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत का स्थान क्या है? वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत का स्थान है अठहत्तरवां, सेवेंटी एट्थ नंबर पर है, ठीक है। और अगर बात करें दोस्तों ease of doing business index दो हज़ार उन्नीस में भारत की रैंक क्या है? सेवेंटी सेवन है। Ease of doing business index में, ठीक है, भारत का स्थान क्या है? सतहत्तरवां है और टॉप पर है जो न्यूजीलैंड है। नंबर वन पर कौन है? न्यूजीलैंड है। मानव पूंजी सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत का स्थान क्या है? मानव पूंजी सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत का स्थान है एक सौ पंद्रहवां और इसमें टॉप पर है सिंगापुर। ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ये भी कई बार पूछा जाता है, global hunger index. Global hunger index की बात करें तो भारत का इसमें स्थान है एक सौ तीन, वन जीरो थर्ड जो है भारत की रैंकिंग है, ठीक, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। और बात करें नंबर वन की तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में नंबर वन बेलारूस, ठीक है, ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत के स्थान क्या है? चौवालीसवीं है, नंबर वन पर है अमेरिका, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ ले जाते हैं आपसे एक एग्जाम में क्वेश्चन, इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। चलो, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार उन्नीस भारत की रैंक एक सौ चालीसवीं है, पिछले साल थी एक सौ अड़तीस, दो अंक नीचे गिरकर एक सौ चालीसवीं हो गई है, ठीक है दोस्तों। तो इतना आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हर एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस में भारत की चुनौती का नेतृत्व कौन करेगा? देखिए दोस्तों, एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस से भारत की चुनौती का नेतृत्व करेंगे मीराबाई चानू, ठीक है। देखिए पूर्व विश्व चैंपियन है मीराबाई चानू, बीस अप्रैल को निंगबो चीन में शुरू हुई एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस में भारत की चुनौती का नेतृत्व करेंगी। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन संघ द्वारा वजन श्रेणी में बदलाव के बाद वह अड़तालीस किलोग्राम के बजाय उनचास किलोग्राम में प्रतिस्पर्धा करेंगी, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। देखिए दोस्तों, इसके अलावा आपको जो बता दें कि आगामी जो खेल कूद प्रतियोगिता होने वाली है दो हज़ार उन्नीस में, उससे रिलेटेड कुछ आपको क्वेश्चन बता दूं, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें फीफा विश्व कप जो दो हज़ार बाईस को होगा वो होगा कतर में। फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस कहाँ पे होगा? कतर में होगा, ठीक है।
और आपको बता दें कि आईसीसी क्रिकेट विश्व कप इंग्लैंड में होगा ये, जो अभी होने वाला है, आईसीसी वर्ल्ड कप, ठीक है। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप ऑस्ट्रेलिया में होगा 2020 का, तो ये आप याद रखेंगे। ओलंपिक की बात करें दोस्तों 2020 का जो ओलंपिक खेल होगा, बत्तीसवां ओलंपिक खेल वो होगा टोक्यो जापान में, और ओलंपिक खेल तैंतीसवां होगा 2024 का पेरिस फ्रांस में होगा, ठीक है। ओलंपिक खेल याद रखिएगा 2024 का, ठीक है, पेरिस फ्रांस में होगा, ठीक है। राष्ट्रमंडल खेल की बात करें दोस्तों तो राष्ट्रमंडल खेल जो होगा बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल वो होगा बर्मिंघम इंग्लैंड में। कहाँ पे होगा? बर्मिंघम इंग्लैंड में, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पुरुषों की पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल श्रेणी में दुनिया के नंबर एक स्थान पर कौन आ गया है? देखिए दोस्तों, पुरुषों के पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल श्रेणी में दुनिया में नंबर एक स्थान पर आ गए हैं ये बजरंग पूनिया, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, बजरंग पूनिया ने यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा जारी रैंकिंग में पुरुषों की पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल श्रेणी में विश्व में नंबर एक स्थान हासिल किया है। और उन्होंने दोस्तों एशियाई खेलों में, राष्ट्रमंडल खेलों में गोल्ड के साथ ही विश्व चैंपियनशिप में भी रजत पदक जीता था, ठीक है। दो हज़ार अठारह में विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता था, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। वह देश जिसने हाल ही में विश्व की पहली सशस्त्र उभयचर पानी और जमीन पर चलने वाले ड्रोन का नौका सफल परीक्षण किया था, तो चाइना ने किया था, ठीक है। और दोस्तों अब देख लेते हैं आज का सवाल, होम एक्सपो इंडिया दो हज़ार उन्नीस का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? होम एक्सपो इंडिया दो हज़ार उन्नीस का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स से फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना है। और देखिए दोस्तों, जो मैं सवाल पूछा था आपसे कि जिसका सवाल का आपको आंसर देना है और आपको मिल जाएगा रेलवे के लिए बहुत ही स्पेशल नोट्स। सवाल है कि 2019 में स्वच्छता रैंकिंग में भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा था? तो आपको ऑप्शन नहीं मिलेंगे, आपको डायरेक्ट आंसर बताना है। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। यदि आपको नोट्स चाहिए तो कमेंट करिए और अच्छे से पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ कमेंट करिए। मैं रैंडम जो है इसको पिकअप करूंगा इस आपके कमेंट को, और कल आपको जो अनाउंस भी करूंगा जो भी विनर रहेगा। तो कल मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में यानी 22 अप्रैल की वीडियो में आपको अनाउंस भी करूंगा नाम। तो फटाफट कमेंट्स करें, प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर कर दोस्तों, प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।